यतिनर सिंगहनन सरस्वती ने वरिष्ट पत्रकार पर लगाए गंभीर आरोप पत्रकार ने किया खुलासा अपने विवादित बयानों के चलते चर्चा में रहने वाले तथा कतित हिंदु धर्म गुरू यतिनर सिंगहनन सरस्वती ने एक बहुत बड़ा दावा कर दिया है कभी महिलाओं के खिलाफ अभधर टिपणी तो कभी विशेश समुदाय के खिलाफ भड़काओ बयान बाजी करने के आरोपी नर सिंगहनन सोतंत्र पत्रकार हिमानशु भट को दिये इंटर्व्यू में आल्ट के को फाउंडर और वरिस्ट पत्रकार मोहम्मद जुबैर दवायर की वरिस्ट पत्रकार आरफा खानम शेरवानी और न्यूज मीडिया पोटल दप्रिंट पर बेहत गंभीर आरोप लगाते नजर आ रहे हैं नर्सिंगहनन द्वारा लगाय जा रहे चौंकाने वाले दावों का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वायरल हो रहा है दरसल स्वतंत्र पत्रकार हिमानशु भट नर्सिंगहनन से पूछते हैं कि ये मीडिया वाले आपके छवी क्यों धूमिल करना चाहते हैं जवाब में नर्सिंगहनन कहते हैं कि इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि मैं अकेला आदमी हूँ जो बिना डरे विशेस समुदाई से लड़ रहा हूँ नर्सिंगहनन यहीं नहीं रुकते वो दवायर की वरिष्ट पत्रकार आर्फा खानम शेरवानी और न्यूज पोर्टल दप्रिंट पर आरोप लगाते हुए कहते हैं कि इन सब को मेरे खिलाफ लड़ने का पैसा मिलता है जो जुबैर आर्फा खानम दवायर एक दवायर दप्रिंट और तीन-चारे से इपोर्टल जो यह चीज तैग कर देते हैं लोग इसे दिखाने लगते हैं क्योंकि इनका ही पैसा है यह सब जगे पैसा जाए ओल्ट न्यूस के वरिष्ट पत्रकार मुहमद जुबैर ने अतिनर सिंगहनन के तमाम दावों का खंडन किया तो वहीं यूजर्स भी जम कर रियक्शन्स देते दिखाई दे रहे हैं यह कह रहे हैं आपको साल में 20 करोड रुपए इन से लड़ने के लिए मिलते हैं जुबैर आप पहले तो यह बताईए कि आप कितने साल से इन से लड़ रहे हैं हमने तो अभी अभी इनका नाम सुना है तो वहीं यतिनर सेंगालन के दावों पर पलटवार करते हुए आल्ट न्यूज के पत्रकार मुहम्मद जुबैर लिखते हैं यार कितना फेकता है यह आदमी यती कहते हैं जुबैर ने सिर्फ मेरे खलाफ बोल कर 20 करोड रुपए कमाए आपकी क्या राय है इस खबर को देखने के बाद हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर दबाएं जिससे आर खबर की अपडेट आप तक पहुँचे